ये देखने के बाद शायद आप फिर कभी SUGAR नहीं खाएंगे या फिर आप एटलीस्ट SUGAR खाना कम कर देंगे। आज हम बात करेंगे SUGAR की हमारे खून पे क्या असर होती है। हम सबको पता है sugar is not good for health. हमारे खून में कई प्रकार के सेल्स पाए जाते हैं, उनमें से एक है red blood cell. Red blood cell, उससे हम Diabetes डायग्नोस कर सकते हैं। दवाइयों से हमारा Diabetes कंट्रोल में है या नहीं वो पता कर सकते हैं। आपने और ख़ास करके Diabetes वाले पेशेंट ने सुना होगा hba1c test के बारे में। Hba1c test measure करता है कि आपके red blood cell में कितना SUGAR भरा पड़ा है। आरबीसी का जो प्रोटीन पार्ट होता है उसको हीमोग्लोबिन कहा जाता है। जब ये हीमोग्लोबिन SUGAR के संपर्क में आता है तब एक केमिकल रिएक्शन होता है जिसको ग्लाइकेशन कहते हैं, और ग्लाइकेशन की वजह से ये प्रोटीन पार्ट इनएक्टिव हो जाता है और काम करना बंद कर देता है। Hba1c test आपके शरीर में कितना परसेंटेज ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन है ये दर्शाता है। Hba1c test आपको पास्ट थ्री मंथ्स का एवरेज blood sugar भी दिखाता है। एग्जाम्पल, आपका hba1c 5.7% या उससे कम है तो ये नॉर्मल माना जाता है। 5.7 से 6.4 प्री Diabetes माना जाता है और 6.4% से ज़्यादा हो तो Diabetes माना जाता है। नॉर्मली आपके आरबीसी कैसे होने चाहिए? काफ़ी फ्लेक्सिबल होने चाहिए, blood में फ्री फ्लो कर सके ऐसे होने चाहिए, काफ़ी सारा ऑक्सीजन कैरी करके टिश्यू तक पहुंचाना चाहिए और टिश्यू से वापस CO2 लेके लंग्स तक पहुंचाना चाहिए। सो आपके आरबीसी का जितना प्रोटीन पार्ट SUGAR के संपर्क में आएगा और रिएक्शन करेगा उतना पार्ट आरबीसी का स्टिफ हो जाएगा और ये स्टिफ आरबीसी की ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम होती है और ये स्टिफ आरबीसी कम फ्लेक्सिबल होता है, उसी वजह से ब्लड वेसल्स में वो फ्री फ्लो नहीं कर पाता and there are chances of clot formation also, और उसी वजह से Diabetes पेशेंट में गैंग्रीन रिस्क बढ़ जाता है और एक बार गैंग्रीन होने के बाद वो गैंग्रीन वाला पार्ट आपको एम्पुटेट करना पड़ सकता है। SUGAR की आंखों पे भी असर होती है। Diabetes retinopathy से आपको ब्लाइंडनेस भी हो सकती है। SUGAR की किडनी पे भी असर होती है। किडनी फेलियर का मोस्ट कॉमन कॉज Diabetes है। SUGAR और ये प्रोटीन के रिएक्शन से आरबीसी की वर्किंग एबिलिटी कम हो जाती है और ये सब साइड इफेक्ट आना स्टार्ट हो जाता है। अंत में हेल्दी रहिए और SUGAR कम खाइए। ये था एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो SUGAR के बारे में। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।